हलो माइ फ्रेंड्स मैं हूँ वैभाव और इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ इस वीडियो में हम देखने वाले है कि स्टॉक मार्केट में बहुत सारे लोग इंवेस्टमेंट करने के लिए पैसे लेकर आते हैं पर यहां आने के बाद में उनको समझ में आता हैं और हम डेखकर इंवेस्टमेंट करें फिर क्या करते हैं एक दो थीन चार ऐसे रिजक्ते आ और जो रिचुर्च रिपोड जो निकलकर आता है उस पर injust करते हैं पर हम यह देखने वाले प्रजिस इस कंपनी के ऊपर बनाई हुई और यह रिसर्च रिपोर्ट बनाई यह वेंचुरा की तरफ से और उसका जो रिसर्च रिपोर्ट का डेट जो है इसु की हुई डेट 19 अप्रिल 2017 है यहां आप उनके वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं रिसर्च सेक्षन में जा कि उन्होंने दी हुए है देखो मन पसंद बेवरिजस लिमिटेड तो यह कंपनी में यह जो पीडियोफ है मैंने आरे अल्रेडी डाउनलोड किया था इसलिए मैं यहां डिरेटली आपको लेकर आ रहा हूं तो उन्होंने यहां बताया था कि उसका प्राइस है 719 रुपीज जिस टाइम पर उन्होंने यह रिसर्च रिपोर्ट अपडिट किया था और इसका जो टार्गेट एक्स्पेक्टेटड जो प्राइस है वो है 1067 और वह कब तक बनेगा टार्गेट को उन्होंने एकश्पेक्टेशन दिया था कि फाइननाशियल यह टुन वंटी तक यह मतल कर से करके देख सकते हो कि उनका बिजनेस की सेक्टर में सेग्मेंट में उनके प्रोड़ेट कौन से है और वहां उस कंपनी का जो प्रोड़क्शन यूनिट कहा है उनका एक्सपेक्टेट सेल्स कितना है वगरा है सब कुछ उन्होंने दिया हुआ है 2016 और उनके उसके पिछली को देखती हुए उन्होंने फाइनेशल रिपोर्ट को अनेलिस करने के बाद में उन्होंने 2017, 18, 19, 20 इस चारो साल का उन्होंने रिसर्च करके उन्होंने एक्सपेक्टेशन कुछ दिये हुए है और उसके बिना पर उसके बेसिस पर उन्होंने टार्गेट प्राइस 1067 रु यहां आने के बाद में यहां आपको एक चोटा सा चार्ट ओपन हो जाएगा यह हम अभी उसको फुल स्क्रीन में करेंगे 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 अभी मैं यहां मनपसंद बेवरेजिस इस कंपनी का स्कृप्ट कोड डाल रहा हूँ कि मैं यहने सेलेट किया हूँ ताकि बहुत सारे लोग यहने सेलेट करकी यूज करते हैं यहां 15 मिनिट चार्ट उन्होंने पब्लिश किया हुआ है मैंने अभी इसको शिफ्ट करके वन वीक के उपर लेकर आ जाता हूं देखो यह जो चार्ट जो है इसका सिर्फ ट्रेंड देख लीजिए यहां से लेकर यहां तक उपर अप्ट्रेंड था यह 2017 तक आपको अगर यह देखना है तो नीचे देख सकते हो 27 नोवेंबर 2017 दिखा रहा है अभी तो अप्ट्रेंड वहां था अचानक से मार्केट यहां से क्रेश हुआ है उस कंपनी का प्राइस तो क्या ह हो गया इसका रिजन आपको मालम नहीं मुझे भी नहीं कंपनी को भी मालम नहीं रहता है सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल जो रहते है वह उनके जो फंडामेंटल अनलेशिस जब आप करोगे आपको यह सब कुछ इन्फरमेशन पता चलेगा तो देखिए एक कंपनी जो है इस कंपनी ने IPO निकाला था सबसे पहले 150 रुपीज पे 6 जुलाई 2015 को तो वो कंपनी इस कंपनी ने क्या बताया कि 19 एप्रिल 2017 को इस कंपनी का जो प्राइस था वो प्राइस 719 रुपीज है तो देखें कि यहाँ अच्छल में था या नहीं तो देखो यहाँ मैं अभी इस वीक पे आया हूँ 17 एप्रिल 2017 यह इस वीक में वो 19 एप्रिल आ जाएगा तो देखो उपर देख सकते हो उसका ओपन प्राइस 361 रुपिज 50 पैसा हाई 365 रुपिज 98 पैसा लो 352 रुपिज 50 पैसा और छुश 358 रुपिज कि अब बोलोगे की यह प्राइस और यह प्राइस उसके जो दिखाई हूई जो प्राइस है कि यह प्राइस 719 रुपिज यह में ऊसमें डिफरेंस बहुत ज़्याद आ है याने टू टाइम्स का ही डिफरेंस है वो क्यूं तो मैं आपको बता देता हूँ वो क्यूं है क्योंकि देखिए इस तारिक को यहाँ 27 सप्टेबर 2017 के दिन उन्होंने बताया है कि हम अपने शेर का स्प्लिट कर रहे हैं स्प्लिट मतलब क्या होता है देखिए यहां स्प्लिट रेशो 2 to 1 दिया है स्प्लिट क्या होता है अगर आपके डिमैट में एक शेर है 1,000 रुपीज उसका मार्केट प्राइस है और सड़नली कंपनी स्प्लिट करने का डिसीजन लेती है तो आपके डिमैट में दो शेर आ जाते है एक शेर के बजाए और शेर का जो प्राइस रहता है वो 1,000 से घट कर 500 तक आ जाता है यानि जब यह यह तभी होता है जब स्प्लिट रेशो 2 to 1 रेशो में हो जाता है 2 to 1 मसलब 2 शेर फोर 1 शेर ओके आपके डिमैट में एफेक्ट वही रहेगा जो एफेक्ट है जो कुछ भी वाल्यूम या वैल्यू है वही रहेगी सिर्फ वाल्यूम चेंज होगा वाल्यूम मतलब लोगों का जो ट्रेड करने का जो इंट्रेस्ट है वो सब चेंज हो जाएगा वो चेंज होने के लिए यह सब कुछ कमपनी करती है तो Company को जब लगता है कि बहुत ज्यादा प्राइस हुआ है अपने कम्पनी का और लोग जो ट्रेडर फैव लोग ट्रेडर स्या इनिवेस्टर्स वो ऊपर कररें करें इस प्राइस से हुने से तो company यह करते है कि split करते है उस company शेयर का यानि एक शेयर की बज़े दो शेयर बस बाकि कुछ नहीं है तो आप देख सकते हो यहाँ यहाँ उसका price जो है वो है 361 रुपीज 50 पैसा तो उसका price 722 रुपीज अक्चुल प्राइस था उस टाइम पे जब जिस टाइम में जिस टाइम पे यह company ने रिसर्च पब्लीश किया था यह अप्रोक्सिमेटली हम जो बता रहे है कि वह यह जो प्राइस जो रिप्रेज्ट हो रहा है वह एक्चुल में उसी के लेवल पर बता रहा है यह जब भी ऐसा होता है तब यह पूरा प्राइस एज़ेश्टड हो जाता है यह पीछले वाला वी और आगे वाला भी अच्जेश्टड होता है प्राइस पर नार्मली किसी को भी पता नहीं रहता है पर fundamental जो रहते है मतलब market या उनके company के जो financials reports निकल के आते हैं उसके उपर जब हम गवर से देखते हैं कि वो उसमें क्या changes हो रहा है expected जो है बनाया हुआ सर्चरने उसके उपर वो काम कर रहा है या नहीं, sales अच्छी तरह से हो रहा है या नहीं, यह सब कुछ यहां अपने को समझ में आता है, इसका मतलब मैं यह बता रहा हूँ कि आपको कौन से भी research के ऊपर focus या trust पूरा का पूरा trust डालना नहीं चाहिए, तो देखिए, यह crash होकर नीचे आया और अभी उसका price है 5 रूपीज 85 पैसा, मतलब देखो, इसका price अगर split होने के बाद में भी अगर देखा जाए, तो 1067 divided by 2 अगर करते हैं, तो 5 33 रूपीज 50 पैसा रहना है चाहिए था, पर अभी यह price क्या है, 5 रूपीज 85 पैसा, यानि पूरा का पूरा अपने investment सब कुछ investment च लेकर 13th April 2020 तक इस company को सिर्फ और सिर्फ lower circuit लगा है, यानि सब के सब seller सी बैठे हुए, बायर एक भी नहीं था, यहां से लेकर यहां तक, इतने week तक, तो ऐसा क्यों हुआ, कभी कभी financial जो रहते हैं, यह fundamental जो रहते हैं, वो change होते हैं, यह permanent decline है, तो कौन से भी company में, पूरा क पूरा trust जो है, वो दूसरे के उपर रखके हम trade नहीं करना चाहिए, तो friends, all in all, आपको यह बात पुरी तरह से समझ में आई होगी, कि दूसरों के research पढ़िए, पर invest करते समय, खुद का analysis यूज करे, और अपने खुद के finances के उपर गवर से ध्यान देकर, उसी तरह से आप finances क investment करने का सोच लीजिए, कहां investment करना है और कितना investment करना है, यह आपको खुद को सोचना होगा, यह आपकी खुद की responsibility है, thank you friends, please share this video to spread awareness among all of your friends